Hello Doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के metaphorical meaning of mind rubrics का सोलहवां वीडियो है। इस वीडियो का rubric recognize everything but can not move doctor Kent की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें दो दवाइयां हैं, Cocculus और सैंग्विनेरिया। इस वीडियो में मैं Cocculus को इस रूब्रिक द्वारा एक्सप्लेन करूंगा। नई रेपर्टरीज में ये रूब्रिक इस तरह से दिया गया है, recognize everything but cannot move in catalepsy. Recognize या रिकॉग्नाइजिंग, इस शब्द के दो मतलब हैं। पहला, अपने सेंसेस और पास्ट नॉलेज के द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु या बात को उसके यूनिक फीचर्स के बेसिस पर पहचानना। दूसरा, किसी इंसान के अच्छे काम या अचीवमेंट को सही समझकर उसे मानना और उसे मान्यता प्रदान करना। तो इस शब्द का बेसिक मीनिंग ये है कि किसी बात की असलियत को अपने सेंसेस और ज्ञान के जरिए सही तरह से समझकर उसे स्वीकार करना। Everything, इस शब्द का मतलब है सब कुछ, मतलब हर व्यक्ति, वस्तु या बात को शामिल किया गया है और किसी भी चीज़ को एक्सक्लूड नहीं किया गया है। मूव, इस शब्द का मतलब है खुद की या किसी चीज़ की पोजीशन को एक जगह से दूसरी जगह पर चेंज करना। मेटाफोरिकली इस शब्द का मतलब है कोई एक्टिविटी या एक्शन द्वारा आगे बढ़ना। चेस में मूव का मतलब है कि अपने मोहरे इस तरह आगे बढ़ाना जिससे आप गेम जीत जाएं। CATALEPSY, इस शब्द का मतलब है एक ट्रांस या डीप स्लीप वाली स्टेट जिसमें इंसान स्टिमुलेट किए जाने पर रिएक्ट नहीं कर पाता है और चाहकर भी अपनी मर्जी से अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर पाता है। इस नींद जैसी स्थिति में पेशेंट के हाथ पैर एक ही पोजीशन में बने रहते हैं और वो उन्हें चाहकर भी मूव नहीं कर पाता। तो इस rubric recognize everything but cannot move in catalepsy में पेशेंट अपने आसपास हो रही बातें या अपनी प्रॉब्लम्स को बिल्कुल सही तरह से समझता है, लेकिन चाहकर भी उस सिचुएशन को बदल नहीं सकता है। इसका ये मतलब है कि अनप्लेजेंट सिचुएशन इतनी स्ट्रांग है कि पेशेंट में उसे बदलने की ताकत नहीं है, या पेशेंट ने हालात को बदलने की कोशिश की लेकिन वो कामयाब ना हो सका।
अब पेशेंट समझ जाता है कि हालात की जो सच्चाई है उसे चेंज नहीं किया जा सकता है और इसलिए वो उस प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन को बिना कोई शिकायत किए स्वीकार कर लेता है। इसलिए अगर इस रूब्रिक को सिंप्लीफाई करें तो इसका ये मतलब होगा कि patient recognizes the reality and accepts it. Example one, 35 साल की महिला ने कहा कि उसे माइग्रेन की तकलीफ है। जब उसे पूछा गया कि यह तकलीफ कितने समय से है तो उसने लगभग 30 सेकंड्स तक सोचा और फिर जवाब दिया 5 महीनों से। जब पूछा गया कि अब तक इसके लिए क्या इलाज करवाया तो पेशेंट ने फिर से 20 सेकंड्स के बाद जवाब दिया कि एलोपैथिक डॉक्टर की दवाई दिन में वो 2 टाइम खा रही है। बीवी के इस रवैये से चिढ़ते हुए उसका पति बोला, डॉक्टर साहब जो पूछना है आप मुझसे पूछ लो, ये हर सवाल का जवाब देने में बहुत टाइम लगाती है। घर में भी इससे कुछ पूछा कि आज खाने में क्या बनाया है तो सोच में डूब जाती है और फिर जवाब देती है। वैसे तो ये घर में सबका ख्याल रखती है, लेकिन जवाब देने में पता नहीं क्यों इसे इतना सोचना पड़ता है। सिर दर्द होने पर दवा ले लेगी लेकिन आराम नहीं करेगी। सास को अपनी माँ की तरह प्यार करती है। बोलेगी कि अगर उसने आराम किया तो फिर सब काम सासू माँ को करना पड़ेगा ना। वैसे भी उनको अस्थमा है और ऐसे में उनकी तबीयत बिगड़ गई तो उनको इस उम्र में स्ट्रेस नहीं देना चाहिए। काम में सारा दिन लगी रहती है और फिर कहेगी कि अरे अब तो दोपहर के 2 बजे थे, इतनी जल्दी शाम के 7 भी बज गए, वक्त कैसे बीता पता ही नहीं चला। साथ ही वो हमारे बड़े बेटे को लेकर बहुत चिंता करती है। इस पर पेशेंट बोली, जी हाँ डॉक्टर, बड़े बेटे के करियर को लेकर टेंशन तो था, लेकिन अब मैंने टेंशन लेना बंद कर दिया है। उसे इतना समझाया था कि सरकारी नौकरी कर ले, लाइफ सेट हो जाएगी, लेकिन उसे खुद का बिजनेस शुरू करना है। इसके लिए वो अभी एमबीए कर रहा है और उसने पैसों का बंदोबस्त भी कर रखा है। अब अगर उसे बिजनेस करना है और वो इस बात पर अड़ गया है तो हम क्या कर सकते हैं? कितना समझाना? जब मालूम है कि वो सुनने वाला नहीं है तो फिर इस बारे में उसे बहस करने से क्या फ़ायदा? अब हम उसकी सोच को बदल तो नहीं सकते ना, इसलिए उसकी बात मान लेना ही सही है। फिर पेशेंट के पति ने कहा कि अभी इनकी दीदी के घर में भी सबको कोविड हो गया है, तो पेशेंट को उनकी भी फिक्र लगी रहती है कि कहीं बहन को भी कोरोना ना हो जाए।
फिर हस्बैंड ने कहा, जब पेशेंट कोई काम कर रही है और किसी ने बीच में रोक दिया या टोक दिया तो उसे बहुत गुस्सा आता है। इसी तरह अगर वो टीवी देख रही है और उसके फेवरेट सीरियल के ख़त्म होने से पहले ही बेटे ने चैनल चेंज कर दिया तो बेटे पर भी चिल्लाती है कि प्रोग्राम ख़त्म होने से पहले दूसरा चैनल क्यों लगा दिया। इसी तरह कभी किसी बात पर चिढ़ जाएगी, लेकिन थोड़ी देर बाद जब मूड ठीक हो जाएगा तब ऐसे हंसी मजाक करेगी जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं। वो दूसरों को मस्ती में चिढ़ाती है या कोई चुटकुला सुनाकर सबको हंसाती है। तो इस केस में पेशेंट हर सवाल का जवाब बहुत सोचने के बाद देती है। तो ये रूब्रिक है आंसर्स Reflects Long. पेशेंट को डर लगता है कि उसकी सासू माँ और बड़ी बहन की तबीयत बीमारी के कारण बिगड़ ना जाए। तो ये रूब्रिक है fear about the health of loved persons. काम में पेशेंट इतनी बिजी रहती है कि उसे वक्त के गुजरने का पता ही नहीं चलता और बाद में वो हैरान हो जाती है कि समय कितना जल्दी बीत गया। तो ये रूब्रिक है time passes too quickly. अपने बेटे को सरकारी जॉब करने के लिए पेशेंट ने बहुत समझाया, लेकिन जब पेशेंट को रियलाइज हुआ कि बेटे ने तो बिजनेस स्टार्ट करने का फैसला कर लिया है, तब उसे ये लगा कि अब और बहस करना बेकार है। बेटा एमबीए का कोर्स भी कर रहा है, मतलब वो अपने करियर को लेकर सीरियस है। तो इससे पेशेंट ने हालात को पूरी तरह समझकर उसे स्वीकार कर लिया है। तो ये रूब्रिक है recognize everything but cannot move in catalepsy. काम या टीवी सीरियल में रुकावट आने पर पेशेंट को गुस्सा आता है। तो ये रूब्रिक है anger From Interruption. पेशेंट कुछ समय के लिए किसी अनप्लेजेंट बात के कारण चिड़चिड़ी हो जाती है, लेकिन थोड़े वक्त के बाद वो जोक्स बोलती है या दूसरों को टीज करती है। तो ये रूब्रिक है irritability alternating with jesting. Example two, sixty year का मेल पेशेंट डायबिटीज़ के बारे में बोला कि मैंने इस प्रॉब्लम के लिए जिन डॉक्टर्स को कंसल्ट किया उन्होंने और एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने भी कहा कि मेरी डायबिटीज़ की प्रॉब्लम जो पिछले पंद्रह साल से चली आ रही है उसके लिए लाइफ लॉन्ग दवा लेनी पड़ेगी। हाँ, दवा का डोज सिम्टम्स और ब्लड शुगर के बेसिस पर कम किया जा सकता है, लेकिन मेरे केस में दवा पूरी तरह से बंद नहीं की जा सकती। जब इन सब डॉक्टर्स ने ये कहा है तो मैंने भी इस बात को मान लिया है और इसलिए मैंने बीमारी के बारे में सोचना बंद कर दिया है। मैं यहाँ होम्योपैथिक दवा सिर्फ मेरी फैमिली की खुशी के लिए लेने आया हूँ, क्योंकि ना बोलकर मैं उनकी फीलिंग्स हर्ट नहीं करना चाहता था।
मुझे अक्सर बेली में अल्सर के कारण नाभि के पास दर्द होता रहता है। दर्द के वक्त मुझे बहुत खींच उठती है कि उफ, ये दर्द फिर से शुरू हो गया। जब तक वो दर्द एंटासिड्स से कम नहीं होता तब तक मेरा मूड ख़राब रहता है। मुझसे शोर बर्दाश्त नहीं होता। ये दिवाली के समय बच्चे फटाके फोड़ते हैं तो गुस्सा आता है। फिर सोचता हूँ कि दिवाली बिना क्रैकर्स के थोड़े ही मनाई जाती है। साल में यही तो एक समय होता है जब आतिशबाजी की जाती है, इसलिए फिर मैं इस बात पर ध्यान नहीं देता। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि ज़रूर मैंने किसी का बहुत बुरा किया होगा, तभी तो मुझे ये दोनों बीमारियां हो गई हैं। इन छालों को लेकर मन में अक्सर डर रहता है कि कभी ये फट गए तो ऐसे में तो इमरजेंसी में हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा ना, नहीं तो मेरी जान भी जा सकती है ना। इस तकलीफ के कारण मुझे हंसी मजाक करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और जोक सुनते ही मैं तुरंत अपने कमरे में चला जाता हूँ। तो इस केस में पेशेंट को डॉक्टर्स ने क्लियरली कहा है कि डायबिटीज़ जैसी बीमारी के लिए ज़िंदगी भर दवा लेनी पड़ेगी, इसलिए पेशेंट ने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया है और वो अपसेट हुए बिना लाइफ लॉन्ग दवा लेने के लिए तैयार है। साथ ही पेशेंट को शोर से प्रॉब्लम होती है, लेकिन वो यहाँ भी इस बात को समझता है कि फेस्टिवल के समय तो फटाकों की आवाज़ आने ही वाली है और इसलिए वो इस बात पर भी ध्यान देना बंद कर देता है। तो इन दोनों बिहेवियरल पैटर्न के लिए एक ही रूब्रिक है और वो है recognize everything but cannot move in catalepsy. Patient homeopathic दवा सिर्फ अपने परिवार की खुशी के लिए ले रहा है, मतलब यहाँ वो अपनी फैमिली की बात मान रहा है। तो ये रूब्रिक है YIELDING Disposition. बेली में दर्द के समय पेशेंट चिड़चिड़ा हो जाता है, तो ये रूब्रिक है IRRITABILITY during pain in abdomen. Patient को लगता है जैसे उसने कोई बहुत बुरा काम किया होगा और इसलिए उसे ये तकलीफ हो रही है। तो ये रूब्रिक है delusions as if he had committed crime. Patient को डर है कि अल्सर के बर्स्ट होने पर उसे जानलेवा नुकसान होगा। मेडिकल टर्म्स में इसे परफोरेशन कहते हैं, जिसे पेरिटोनाइटिस और सेप्सिस होने पर पेशेंट की जान जा सकती है। मतलब ये लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशंस हैं। इसलिए ये रूब्रिक है FEAR Of Impending DANGER. इस तकलीफ के कारण पेशेंट को हंसी मजाक करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो ये रूब्रिक है JESTING Averse To.
Cocculus दवाई fear of impending danger and fear something will happen इन दोनों में मौजूद है। तो इन रूब्रिक्स के डिफरेंसेस को समझते हैं। DANGER, इस शब्द का मतलब है ऐसी कोई भी घटना जिसमें इंसान की जान जाने का रिस्क होता है। ऐसी सिचुएशंस जानलेवा होने के कारण खतरनाक मानी जाती हैं। इम्पेंड या इम्पेंडिंग, इस शब्द का मतलब है एक इवेंट के किसी भी समय घटने की पॉसिबिलिटी। तो FEAR Of Impending DANGER, इस रूब्रिक में पेशेंट को जानलेवा खतरे का एहसास होता है और इसीलिए वो डर जाता है, क्योंकि पेशेंट के अनुसार वो लाइफ थ्रेटनिंग इवेंट उसके साथ किसी भी वक्त हो सकता है। Fear something will happen. Something के दो मतलब हैं। पहला, कोई भी चीज़ जो स्पेसिफाइड या वेल डिफाइंड नहीं है, इसलिए वो कुछ भी हो सकती है। दूसरा, कोई चीज़ जो इंपॉर्टेंट है या जिस पर ध्यान देना ज़रूरी है। हैपन, इस शब्द का मतलब है किसी इवेंट का होना। विल, ये शब्द फ्यूचर यानी भविष्य में होने वाले इवेंट के लिए यूज किया जाता है। तो FEAR Something Will HAPPEN इस रूब्रिक में पेशेंट को ये लगता है कि कोई भी इवेंट हो सकता है या फिर कोई स्पेसिफिक इवेंट होगा और पेशेंट नहीं चाहता है कि वो अनप्लेजेंट घटना घटे, लेकिन यहाँ उस इवेंट से पेशेंट को जान जाने का खतरा महसूस नहीं होता। एग्जाम्पल वन, पेशेंट बोला, डॉक्टर मैंने नया स्कूटी खरीदा है, लेकिन मुझे डर लगता है कि कहीं इसके साथ कुछ हो ना जाए। मुझे नहीं पता कि क्या होगा, बस डर लगता है कि कुछ हो जाएगा। एग्जाम्पल टू, पेशेंट बोला, डॉक्टर मुझे अक्सर ऐसा डर लगता है कि आज ऑफिस में ओवरटाइम करना पड़ेगा, मेरे भाई की ट्रेन टिकट कंफर्म नहीं होगी, बस वाले स्ट्राइक पर चले जाएंगे, मेरे पहुंचने से पहले बैंक बंद हो जाएगा, मेरा छोटा लड़का स्कूल ना जाने का बहाना बनाएगा, पता नहीं, लेकिन बस ऐसी ही अलग-अलग बातों के होने का डर लगा रहता है। So To summarise, Cocculus patient को अपने आसपास के लोगों की हमेशा चिंता लगी रहती है, चाहे वो उसके अपने हो या कोई अजनबी। उसके मन में सभी के लिए आदर सम्मान की भावना रहती है, लेकिन दूसरों की इतनी ज़्यादा फिक्र करने के कारण पेशेंट बीमार हो जाता है। अगर पेशेंट को कोई हर्ट भी करता है तो पेशेंट को गुस्सा आता है, लेकिन थोड़े समय बाद वो उत्तेजित होने के बजाय मजाकिया ढंग से अपनी नाराज़गी व्यक्त करता है।
लेकिन जब कोई पेशेंट से बदतमीजी से बात करता है तो पेशेंट को बहुत बुरा लगता है और इसी कारण उसका बर्ताव भी बदल जाता है। अब पेशेंट में सही और गलत में फ़र्क करने की काबिलियत ख़त्म हो जाती है और वो दूसरों के प्रति इनसेंसिटिव हो जाता है। इसी तरह पेशेंट सारी बातों और लोगों को पूरी तरह इग्नोर करने लगता है, क्योंकि उसके मुताबिक अब उसे अपने आप पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत महसूस होने लगती है। Anxiety for others, reverence for those around him, ailments from cares, worries, anger alternating with jesting, ailments from rudeness, moral feeling want of, and indifference apathy lies with eyes closed. Moral feeling want of इस रूब्रिक का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने अपने चाइना ऑफिसिनालिस माइंड रूब्रिक्स के तीसरे वीडियो में दिया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। Indifference apathy lies with eyes closed इस रूब्रिक का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने अपने सीपिया वीडियो में दिया है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रूब्रिक और इसमें मौजूद Cocculus इंडिकस दवाई समझ आई होगी।
अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या Homeopathy से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.